Hello students, welcome again to learn with Ditiman. तो आज हम बात करने वाले हैं माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर द्वारा रीट का जो नया सिलेबस जारी हुआ है तो उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। इससे पहले लेवल वन वालों का जो मैथ्स का और ईवीएस का सिलेबस था वो चैनल पर डाल दिया गया है। लेवल टू sst के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए जो नया सिलेबस जारी हुआ है, बहुत सारे वहाँ चेंजमेंट देखने को मिले हैं, तो वो सिलेबस भी चैनल पर डाल दिया गया है। अब हम बात करने वाले हैं लेवल टू जो कक्षा छः से आठ तक के विद्यार्थी एग्जाम देंगे, जिसमें मैथ और साइंस जो है उसका डिस्कशन करेंगे हम, क्योंकि हमने देखा है कि बाल विकास यानी कि साइकोलॉजी जो सभी के में बिल्कुल समान है और पिछला जो सिलेबस था बिल्कुल वैसे ही सिलेबस जो है वो बाल विकास का आया है। वहां पर कोई भी चेंजमेंट नहीं हुए हैं, चाहे वो लेवल वन के हों या लेवल टू के विद्यार्थी हों, इसके अलावा साइंस मैथ के हों चाहे sst के हों। तो सबसे ज़्यादा चेंजमेंट जो आया था वो था लेवल वन में पर्यावरण अध्ययन वालों का, लेवल टू में sst में सिलेबस में बहुत ज़्यादा चेंजमेंट आया। अब हम बात करेंगे लेवल टू मैथ और साइंस। तो मैथ और साइंस जो है वो 60 मार्क्स की पूछी जाती है, तो हम उसकी बात करेंगे, क्योंकि हिंदी लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज जो लास्ट ईयर सिलेबस था वही सिलेबस जो है वो रखा गया है। तो देखिए गणित का सिलेबस जो है वो देखते हैं कि सबसे फर्स्ट जो है यूनिट घातांक, जिसमें समान आधार की घातकीय संख्याओं का गुणा भाग घातांक नियम, बीजीय व्यंजक, गुणनखंड, समीकरण, वर्ग और वर्गमूल, घन और घनमूल, ये फर्स्ट यूनिट में पढ़ना होगा। नेक्स्ट है जिसमें सेकंड यूनिट में ब्याज, सरल ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, लाभ हानि, अनुपात समानुपात, प्रतिशत, जन्म मृत्यु दर, जनसंख्या वृद्धि दर और ह्रास, ये सब कुछ पढ़ना होगा। थर्ड यूनिट की बात करते हैं तो रेखा कोण, रेखाखंड, सरल वक्र रेखाएं, कोणों के प्रकार, समतलीय आकृतियां, समतलीय आकृतियों का क्षेत्रफल और परिमाप, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, जिसमें घन, घनाभ और लंबवृत्तीय बेलन को पढ़ते हैं। तो बिल्कुल सिलेबस आपको बहुत अच्छे से और ध्यान से देखना है, क्योंकि सिलेबस यदि आपको पता है तो उसके अकॉर्डिंग आप तैयारी भी करते हैं। और आपको तैयारी जो है वो rbse की जो बुक्स हैं छठी से लेकर दसवीं क्लास तक की, वहां से करनी है। और वो क्यों करनी है, क्योंकि इन्होंने सिलेबस के नीचे बिल्कुल स्पष्ट रूप से दिया है कि 2019-20 के सिलेबस के अकॉर्डिंग जो भी स्कूलों में, विद्यालयों में जो पुस्तकें चली हैं वहीं से आपका सिलेबस जो है लिया गया है। तो इसीलिए आपके लिए जरूरी हो जाता है कक्षा छह से लेकर और कक्षा दस तक की माध्यमिक शिक्षा की बोर्ड की जो पुस्तकें हैं rbse की, उनको ध्यान से पढ़ना, वहीं से सिलेबस जो है वो आपका लिया गया है और एग्जाम भी वहीं से आपका होगा। लेकिन यहाँ जो लेवल, अ, स्तर जो है क्वेश्चन को पूछने का एग्जाम में, वो आपका ट्वेल्थ तक का होगा।
उसके बाद है सांख्यिकी, आंकड़ों का संग्रहण एवं वर्गीकरण, बारंबारता बंटन सारणी, मिलान चिन्ह, स्तंभ, लेखा चित्र, आयत लेखा चित्र, वृत्तीय ग्राफ और प्रायोगिकता। नेक्स्ट देखिए, जहाँ हम गणित की प्रकृति एवं तर्क शक्ति, पाठ्यक्रम में गणित की महत्ता, गणित की भाषा, सामुदायिक गणित, मूल्यांकन, उपचारात्मक शिक्षण और शिक्षण की समस्याएँ। ये तो था मैथ का सिलेबस जिसको आपको बहुत अच्छे से ध्यान से देखना है। अब हम बात करेंगे साइंस का सिलेबस यानी विज्ञान का सिलेबस लेवल टू का। उस, उसमें देखते हैं हम सजीव एवं निर्जीव, सूक्ष्म जीव, सजीव, मानव शरीर और स्वास्थ्य, ये सभी टॉपिक जो है जिसके अंतर्गत जो भी बीमारियाँ हैं, रोग हैं और इसके अलावा उनसे रोगों से बचाव के उपाय, मानव शरीर के विभिन्न तंत्र और जो भी संक्रामक रोग हैं, ये सब कुछ पढ़ते हैं। भोजन के अवयव और उनसे होने वाली कमी से रोग और संतुलित भोजन। नेक्स्ट जंतु प्रजनन और किशोरावस्था, जनन की विधियाँ, लैंगिक अलैंगिक, किशोरावस्था, यौनारंभ, शारीरिक परिवर्तन, जनन में हार्मोन्स की भूमिका और जननात्मक स्वास्थ्य। नेक्स्ट यूनिट आती है यांत्रिकी, जिसमें बल, गति, बलों का प्रकार, गति के प्रकार, ऊर्जा, परंपरागत ऊर्जा, वैकल्पिक ऊर्जा, वायुदंडीय दाब, उत्प्लावन बल, ये सब कुछ देखेंगे। नेक्स्ट ताप एवं ऊष्मा, इससे संबंधित प्रश्न आएँगे। प्रकाश और ध्वनि से संबंधित प्रश्न आएँगे। विद्युत और चुंबक, विद्युत धारा, विद्युत परिपथ, विद्युत धारा के ऊष्मीय, चुंबकीय एवं रासायनिक प्रभाव, चुंबक एवं चुंबकत्व, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, जिसमें internet, email, computer, fax machine, जो भी दूरसंचार के क्षेत्र में जो आ, होती है वेबसाइट की सामान्य जानकारी जो है वो यहाँ से पूछी जाएगी। सौर मंडल, देखिए नया टॉपिक, सौर मंडल, चंद्रमा एवं तारे, सौर परिवार, सूर्य एवं ग्रह, धूमकेतु और तारामंडल। यही सौर मंडल का टॉपिक जो है वो लेवल वन में पर्यावरण अध्ययन में भी शामिल किया गया है। पदार्थ की संरचना, जिसमें यौगिक मिश्रण, योग मिश्रण के अवयव का पृथक्करण, तत्वों के प्रतीक और रासायनिक समीकरण, सूत्र, ये सब कुछ यहाँ आएँगे। रासायनिक पदार्थ, इसके अंतर्गत ऑक्साइड, ऑक्साइड्स, हरित ग्रह प्रभाव, ठीक है, और वैश्विक तापन, hydrocarbon, oxygen gas, nitrogen gas, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ये सभी रासायनिक पदार्थ जो है इनके बारे में आपको नॉलेज होना जरूरी है। सब कुछ आपको बुक्स के अंदर मिल जाएगा, आप बिल्कुल भी इधर उधर ना भटकें कि हमें कौन सी बुक से पढ़ाई करनी है। राजस्थान बोर्ड की, आरबीएसई की, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की सिक्स क्लास से लेकर टेंथ क्लास तक की बुक्स को आप एक एक लाइन को बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़िए, क्योंकि यही से प्रश्न आपके आने वाले हैं। उसके बाद आता है विज्ञान की संरचना एवं प्रकृति, यानी कि जो शिक्षण विधियाँ हैं उसके अंतर्गत हम देखेंगे विज्ञान की शिक्षण विधियाँ, कृषि पद्धतियाँ और राजस्थान में उगाई जाने वाली प्रमुख फसलें। ये बिल्कुल देखिए, अब देखिए जो कुछ नया ऐड हुआ है वो ये है कि राजस्थान के संदर्भ में आपको साइंस में, मैथ में, मैथ में तो कम, लेकिन साइंस में आपको देखने को मिलेगा, जहाँ ऐड करने वाली बात हुई है राजस्थान में उगाई जाने वाली प्रमुख फसलें। नेक्स्ट है नवाचार, पाठ्य सामग्री, सहायक सामग्री मूल्यांकन, समस्याएँ, उपचारात्मक शिक्षण, ये सब कुछ आपका साइंस का सिलेबस है। और लास्ट में देखिए, लास्ट में यहाँ लिखा है बिल्कुल स्पष्ट रूप से कि बहुविकल्पीय प्रश्नों का मापदंड कक्षा छह से आठ तक के राज्य सरकार द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम एवं शैक्षणिक सत्र जो 2019-20 यानी कि जो न्यू एनसीईआरटी चली है वो नहीं, वो तो 2020 और 21 की है। ये पुरानी वाली आरबीएससी की बुक ही होगी जो कि 2015, 2016, 17, 18, 19 और 20 तक की आपकी विद्यालयों में चल रही है। तो यहीं से आपका सिलेबस जो है वो लिया गया है और यहीं से आपके क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएँगे। लेकिन एग्जाम आपको करना है सिक्स से लेकर टेंथ तक की बुक, लेकिन कठिनाई स्तर जो है वो ट्वेल्थ तक के पाठ्य पुस्तकों का होगा। तो यदि आप इलेवन ट्वेल्थ को भी करते हैं तो आपके लिए और भी ज़्यादा फायदे की बात होती है। तो आज हमने डिस्कस किए हैं साइंस और मैथ का सिलेबस, और हिंदी लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो सिलेबस बिल्कुल एज इट इज़ है। लास्ट ईयर जो सिलेबस था उसी के अकॉर्डिंग, वहाँ पर कोई चेंजमेंट नहीं हुआ है और जो चेंजमेंट हुआ है वो मैंने आपको बता दिया है। मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.